Hello my dear students, स्वागत है आप सभी के आपके अपने ही परिवार Ravin ki Pathshala पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं practice set 7, model practice set 7 Kiran publication का, जो हूबहू आपके एग्जाम में आएंगे। अगर आपको 10 में 10 नंबर चाहिए मैथमेटिक्स में तो लगातार प्रैक्टिस करते रहिए मेरे साथ। आप ये मत सोचिएगा कि सर जी के वीडियो पे कम व्यू जा रहा है, इसका मतलब सर जी ठीक से नहीं पढ़ाते हैं। हम इतना जरूर ठीक से पढ़ाते हैं कि इतना बढ़िया से आपको मैथमेटिक्स कोई नहीं सिखाएगा प्रैक्टिस सेट में। तो ज्यादा बात नहीं सोचिए, आप प्रैक्टिस कीजिए मेरे साथ, 10 में 10 अंक की गारंटी है। साइंस आपको सुबह सर जी कराएंगे, लेकिन कुछ कारणवश नहीं करा रहे, कराएंगे तो लगातार कराएंगे, अभी कुछ कारणवश यानी कि तबीयत खराब है इसलिए वो सोए हुए हैं, तो हम टाइम बर्बाद आपका नहीं करना चाहते हैं। प्रैक्टिस set 7 लेकर आए हैं, लगातार चलेगा, 25 मॉडल प्रैक्टिस सेट और 25 प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट। अगर आप मेरे साथ सिर्फ मैथ कर लेते हैं तो 10 में 10 आपका फिक्स हो जाएगा। तो लेट नहीं कीजिए और स्टार्ट कीजिए। ये स्टार्ट तो आप कर ही दिए हैं, प्रैक्टिस सेट 7 के बाद जितने ही प्रैक्टिस सेट आएंगे सभी आप देखेंगे और साथ में शेयर भी करेंगे, ठीक ना, ताकि मजा आएगा पढ़ाने में। तो चलिए ज्यादा बात नहीं बनाएंगे। प्रैक्टिस सेट 7 का पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने। 12 संख्याओं का औसत 38 है और पहली 3 संख्याओं का औसत 33 है, अगली 4 संख्याओं का औसत 35.1/2 है और अगली 2 संख्याओं का औसत 40 है। यदि 10वीं संख्या 11वीं और 12वीं संख्याओं से क्रमशः 4 और 5 कम हो तो 12वीं संख्या कौन सी होगी? बनाने का सबसे शॉर्ट नियम, लेकिन समझना जरूरी है। जब भी औसत का प्रश्न दिया जाए और बोला जाए कि इतना संख्या का औसत इतना है, तो उसका हम योगफल निकाल लेते हैं डायरेक्ट, क्योंकि हमको योगफल से जरूरी होता है और योगफल को हम इंग्लिश में बोलते हैं सम। तो सम बराबर 12 नंबर, 12 संख्या का औसत 38, तो सम कितना हो जाएगा सबका, टोटल सम, ये टोटल सम हो गया, टोटल योगफल 12 गुने 38। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसे कर लीजिए, 12 के 12 में 8, 12 8 96 के 6 हासिल 9, 12 3 36 और 9 45, 456, ये टोटल संख्याओं का योगफल आया। अब यहाँ पे दिया गया है कि 3 संख्याओं का औसत 53 है, संख्या कितना है 3, संख्या 3, ठीक ना, और 3 संख्या ऐसा कीजिए लिख देते हैं सम, सम ऑफ कितना नंबर, 3 नंबर, तो 3 संख्याओं का औसत कितना है 33, तो इसका औसत कितना जाएगा 33 तिहाई 99। उसके बाद आगे की 4 संख्या बोला है, तो इसका अगर हम सम निकालेंगे तो 4 गुने 35.1/2, यानी कि 35 गुना, इसको ऐसे कर लेंगे ना, 35 गुना 70 और 1 71/2 ऐसे लिख सकते हैं, तो गुने 71/2, इसको जब आप ऐसे काटिएगा तो 71 गुना कितना आएगा 142। उसके बाद अगली दो संख्याओं का औसत 40, तो अगली दो संख्या का योगफल निकालिए, 2 गुणे 40 यानी कि 80। अब यहां से एक बात सोचिए कि 12 संख्याओं का औसत 38 है तो टोटल योगफल 456 है। यहाँ पे आपको बोला गया है 3 संख्या का औसत, 4 संख्या का, 2 संख्या का, तो 4 आ 3 7 आ 2 9, यानी कि सम ऑफ 9 संख्या 9 हो जाएगा। 4 आ 3 7 आ 2 9, 9 संख्या, सम ऑफ 9 संख्या, ये कितना आ जाएगा? तो ये सभी को जोड़ देंगे तो 9 आ 2 11 के 1 हासिल 1, 1 आ 9 10 आ 4 14 8 22 के 2 हासिल 2, 2 आ 1 3, 321। तो आप खुद ही सोचिए कि 12 संख्या का योगफल 456 है, उसमें से 9 संख्या का योग 321 है, तो आप 3 संख्या का योग निकाल सकते हैं। 3 संख्या का योग, तो सम ऑफ 3 संख्या, 3 संख्या का योग निकालिएगा तो क्या करना पड़ेगा, 456 में से घटा लीजिएगा आप 321, 6 में से घटेगा तो 5, 5 में से 2 गया 3, 4 में से 3 गया 1, गलती हो गया क्या? 6 में से गया 5, जो 5 में से 2 गया 3, 4 में से 3 गया 1, 135। इसका मतलब हुआ कि सम ऑफ 3 संख्या जो है 135 से तीनों को जोड़ के। अब जो आए का कंडीशन दिया गया ना, बस कंडीशन लिखिए, आंसर आ जाएगा आपके सामने। आगे का जो डियर कंडीशन है वह कंडीशन इस प्रकार से है, यदि 10वीं संख्या 11वीं और 12वीं संख्या से क्रमशः 4 और 5 कम है। 10वीं संख्या जो होगा 11वीं संख्या और 12वीं संख्या से 4 कम और 5 कम है, तो ये 10वीं संख्या लिखिए, 11वीं संख्या हुआ और ये 12वीं संख्या हुआ। 10वीं संख्या क्या है, 11वीं और 12वीं से क्रमशः 4 और 5 कम, लेकिन आपको निकालना है 12वीं संख्या। तो 12वीं संख्या निकालना है तो ऑप्शन से भी उड़ा सकते हैं इसको। अगर एक मान के बनाएंगे तो लेंदी है, अगर आप ऑप्शन से बनाना चाहते हैं तो ऑप्शन से जल्दी बन जाएगा। कैसे बनेगा कि 12वीं संख्या निकालना है तो यह मान के चलते हैं कि कोई एक ऑप्शन सही होगा जो 12वीं संख्या होगा। तो जब ऑप्शन से चेक करना है तो चेक कीजिए ऑप्शन 4 से। तो मान लेते हैं कि 12वीं संख्या 47 है, अगर 12वीं संख्या 47 होगा तो 10वीं संख्या के बारे में शर्त है कि 12वीं संख्या से 5 कम, 47 से 5 कम यह होगा 42, और 11वीं संख्या से 4 कम, यानी कि इसको 46 रखेंगे तब तो इससे 4 कम 42 आएगा। अब कंडीशन है कि तीनों संख्या के जोड़ करके 135 आना चाहिए। अपना मन से कंडीशन निकालिए ना, इसमें से इंफॉर्मेशन पढ़ के तो सबको जोड़ के देखिए क्या 135 पूर जाता है या नहीं। अगर 135 पूर गया तो ये सही है ऑप्शन डी, और नहीं तो अगला चेक कर लेंगे।
47 को जोड़िए, 7 आ 6 13, 13 2 15 के 5, हासिल कितना 1, 1 आ 4 5 आ 4 9 आ 4 13, जुट के आ गया 135। तो समझ जाइए कि ये करेक्ट आंसर है। बाकी को चेक करेंगे तो 135 से कम आएगा, ज्यादा भी आ सकता है जब 49 को लेंगे तो। उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आपको इतना कुछ लिखने का जरूरत नहीं है, 456 डायरेक्ट निकालिए। आप मन ही मन करते हैं 99 142 80 को जोड़ के 100 321 लाते, घटाते 135, कंडीशन रखते, सेकंडों में आंसर आ जाता। लेकिन समझाने के लिए मुझे इतना लिखना पड़ा, इसलिए आप बुरा मत माने कि सर इतना कुछ लिख रहे हैं, एग्जाम में लिखेंगे तो समय व्यर्थ चल जाएगा, यहाँ सीखेंगे तो वहां पे समय बच जाएगा। आपको सीखना है और खुद से प्रैक्टिस भी करना है। ऐसा ना कि हम बता दिए तो आप प्रैक्टिस ना करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तभी तो आपसे बनेगा ना। तो प्रैक्टिस लगातार जारी रखिए मेरे साथ। आगे का प्रश्न दिया गया डियर, प्रतिदिन 12 घंटे काम करते हुए 6 पंप 4 दिनों में किसी टंकी को खाली कर सकता है। टंकी को 2 दिनों में खाली करने के लिए 8 पंपों को प्रतिदिन कितना घंटा चलाना पड़ेगा? तो इजी प्रश्न है, 12 घंटा 6 पंप 4 दिन। तो ऐसे लिखिए इसको, 12 घंटा, कभी कभी आ जाता है ना मच्छर सामने, इसलिए नहीं लिखा पाता है। लिखा हुआ है कि 12 घंटा और 8 6 पंप है, सॉरी 6 पंप, और कितना दिन तक, 4 दिन तक। टंकी क्या हो गया, खाली। अब टंकी का ये क्षमता हुआ, खाली हुआ इतना ही, तो ये क्षमता हुआ, और यही टंकी को खाली करना है 2 दिन में, 8 पंप लगा देना है। कितना घंटा डेली चलेगा ये पता नहीं है, तो घंटा के लिए हम एच लिख देते हैं। दोनों जगह तो काम सेम ही होगा। जब आपस में इसको बराबर कीजिएगा ना तो 4 के पहाड़ा में 2 मरतबे कट जाएगा, 2 दूना 4, 4 तिहाई 12, छतरी कितना हो जाएगा 18 बराबर एच, मतलब 18 घंटा सही समय लगेगा खाली करने में, जब 2 दिन और 8 पंप लगातार चालू रहेगा तब। अब ये 18 को यहाँ रखिएगा, मल्टीप्लाई कीजिएगा, आपस में बराबर होगा, मतलब काम सेम टू सेम हो रहा है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न डियर, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है, एक लंबवृत्तीय शंकु का आधार का क्षेत्रफल 75-46 सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसकी ऊंचाई 15 सेंटीमीटर है, शंकु का आयतन बताइए। सबसे पहली बात की जो शंकु का आयतन बताना है, ये शंकु का आयतन का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। तो आयतन बराबर होता है 1/3 पाई are square H, यानी कि आपको आर का ही मान चाहिए और एच का ही मान चाहिए। तो यहाँ पे एच का मान दिया गया है, आर का मान आप कैसे निकालेंगे? तो आर का मान निकालेंगे ये क्षेत्रफल दिया हुआ इसकी सहायता से। तो यह जो क्षेत्रफल दिया गया है किसका क्षेत्रफल है?
शंकु के आधार का क्षेत्रफल। जब कोई शंकु है तो वो ऐसे बनेगा और इसका आधार किस प्रकार का होता है, तो वृत्ताकार होता है, यानी कि वृत्त का क्षेत्रफल वो दिया गया है। तो यहां से समझ गए कि ये वृत्त का क्षेत्रफल दिया गया है, मतलब पाई आर स्क्वायर दिया गया है, और ये कितना दिया गया डियर, 75 46। अब यहां से क्या करेंगे, पाई का मान 22/7 रखेंगे, आर स्क्वायर रखेंगे बराबर 75 46। अब काटिए काटिए, जिस टेबल में आपको काटने का मन करे उस टेबल में काटिए। 11 के पहाड़ा में 2 बार में, 11 के पहाड़ा में 11 6 66, 11 88, 11 6 66। फिर 2 के पहाड़ा में जब इसको काटिएगा तो 2 तिहाई 6, 2 चौके 8, 2 तिहाई 6, यानी कि आर स्क्वायर बराबर हो गया 343 गुने में 7। इधर से स्क्वायर हटाएंगे, रूट अंडर चढ़ाएंगे। यहाँ से सबको पता होता है कि 343 का मतलब होता है 7 गुने 7 गुने 7, और ये 7 पहले से है, तो सबको पता है कि रूट अंडर में डबल 7 के बदला एक 7 निकलता है, डबल 7 के बदला एक 7, 7 7 कितना हो गया डियर 49, यानी कि आर का मान हो गया 49। अब यहाँ से आप निकाल सकते हैं आयतन, बस फॉर्मूला पे रख देना है सबको। 1/3 गुने पाई का मान 22/7, आर स्क्वायर मतलब 49 गुने 49 और एच का मान 15। बस इतना करेंगे, आंसर आपके सामने रहेगा। जब इस सबको हल करेंगे ना तो आप 3 के पारा में 5 बार काट दीजिए, 7 के पारा में 7 बार, 22 सत्ते कितना हो जाता है डियर 154, और गुने 49 पचे कितना हो जाएगा 50 पचे 250, यानी कि 245। अब देखिए 154 का मल्टीप्लाई करना है 245 से, तो करेंगे आप 3 अंक का मल्टीप्लाई। उससे पहले आप एक बार ऑप्शन को झांक लीजिए, 35,000, 37,000, 36,000, 40,000। तो एक बार इसको मल्टीप्लाई हम नज़दीक में करके देखते हैं क्या होता है। अगर हम नज़दीक में मल्टीप्लाई करके देखें तो यह हम मान के चलते हैं 154 नहीं बल्कि 150 है। कितना है 150, और ये गुना 200 कितना है 45, तो 15 का मल्टीप्लाई कर दीजिए, 15 पचे 75 के 5 हासिल 7, 15 चौका 60 आ 7 67 हासिल 6, 15 दूना 30 6 36 75 0, 36,750। यानी कि 154 से मल्टीप्लाई नहीं करके इसको हम 150 से कर दिए तो 36,750 आया, यानी कि इससे थोड़ा ज़्यादा आना चाहिए था। तो 36,750 से ज़्यादा आएगा तो क्या थोड़ा सा ज़्यादा की हम बात किए हैं तो ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन 4, ये भी गलत हो जाएगा। और इस प्रकार से सही आंसर आपका निकल जाएगा जब आप अप्रोक्सीमेट करके निकालेंगे तब। लेकिन अगर आप करेक्ट करेक्ट भी करेंगे तो वही आएगा 37,730। उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न डियर ये रहा आपके सामने।
प्रश्न संख्या 94 क्या लिखा गया है, तो प्रश्न संख्या 94 में लिखा गया है यदि x का 35% y के 165% के बराबर है और साथ ही x और y के बीच का अंतर 1014 है, तो दोनों संख्याओं का योगफल बताइए। सो इजी प्रश्न है, बस बनाते कैसे देखिए, x का 35% तो x का 35% का मतलब गुना, जो बराबर होगा y का 165% के बराबर होगा। यहां से क्या करेंगे आप, तो यहां से करेंगे ये परसेंट से परसेंट गया, 5 के पहाड़ा में 7, 5 के पहाड़ा में 33। यहाँ लिखिए x अनुपात y, ये 7 और 33 है तो उल्टा करके 33 और 7 लिखिए। ये दोनों का अंतर है 1014, तो दोनों का अंतर 1014, लेकिन रेशियो में कितना का अंतर, तो 33 में से 7 गया तो 26 का अंतर, और हमें चाहिए योगफल तो जो चाहिए उससे गुना, तो 33 और 7 40 से गुना कर देंगे। बस इसको हल कर लीजिए। 2 के पहाड़ा में 13, 2 के पहाड़ा में 20, 13 के पहाड़ा में 13 7 91, बच गया कितना, 13 7 91, तो बच गया 9 1 10, 13 8 74 से, यानी कि 104। 78 को 2 से मल्टीप्लाई कीजिएगा, 8 9 16, 7 9 14 1 15, 1560 करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन 4 में दिया गया। कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, बन जाएगा। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न ये, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने 95। प्रश्न संख्या 95 में क्या दिया गया है, लिखा गया है कि एक वस्तु पर 12.5% की छूट देने के बाद 1225 में बेचा गया। यदि दी गई छूट 9.5% की होती तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना का होगा। सो इजी प्रश्न बनाते कैसे हैं, पहले डिस्काउंट कितना देते हैं डियर, 12.5% का। तो डिस्काउंट जो 12.5% होता है, क्या इसका फ्रैक्शन वैल्यू आपको पता है? फ्रैक्शन वैल्यू पता रहेगा, जल्दी बनेगा। 12.5% का मान होता है 1/8। तो ये 1/8 लिखने का मतलब क्या है, ये डिस्काउंट है तो ऊपर वाला माइनस, ये जो 8 होता है सो MRP, 8 में से घटाइएगा तो ये सेलिंग प्राइस, ये क्या हो गया, सेलिंग प्राइस। अब देखिए ये 1225 में जो हम बेच रहे हैं, यह कब बेच रहे हैं, जब हम 8 पर 12.5% का डिस्काउंट यानी कि 7 में बेच रहे हैं। सेलिंग प्राइस यहाँ पे 7 आया है, तो 7 से क्या कर देंगे डिवाइड, और मल्टीप्लाई कर देंगे 8 से, ताकि यह निकल जाएगा MRP। अब जो MRP real में है उस MRP को हमको अब नया में बेचना है 9.5% के डिस्काउंट पे। तो किसी भी सामान को 9.5% के डिस्काउंट पे बेचना, इसका मतलब है कि 90.5% पर बेचना। जैसे कोई सामान में अगर 10% का छूट मिल रहा है तो इसका मतलब वह सामान आपको 90% पर मिल रहा है, 100 में से 10 घटा देते हैं। तो उसी प्रकार से 9.5% की छूट मिल रही है तो 100 में से 9.5% घटा देंगे, यानी कि आपको जो मिलेगा वह सामान कितना मिलेगा, 90.5% पर। तो 90.5% को हम 905 बटा में 100, ये परसेंट के बदला दशमलव जो यहाँ पे देते हैं उसके बदला में हम 10 लिख देते हैं नीचे में। अब इसको हल कीजिएगा, आंसर आपके सामने है। कैसे हल करना है, 7 के पहाड़ा में काटने आता है आपको, इसको काट सकते हैं, कट जाएगा। ये देखिए 7 कम 7 बच गया 2 0, 7 दूना 14, 6 5 नहीं कटेगा, ये 7 से तो नहीं कटेगा। अगर ये 7 से नहीं कटेगा तो क्या इस कटेगा, तो इसको काट के देखिए, जब इसको काटिएगा तो 7 के पहाड़ा में 7 कम 7 बच गया कितना, 5 2, 7 7 49, 7 5 35, 25 के पहाड़ा चलिए, 25 चौका 100, 25 7 175, ये हो गया। 4 के पहाड़ा में 4 दूना 8 और यहाँ 2 के पहाड़ा में 2 5 10, 5 के पहाड़ा में 5 कम 5, 5 8 40, 5 कम 5, यानी कि 7 गुने 181। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 7 कम 7, 18 7 26 से 1267 इसका सही प्राइस आएगा, जो ऑप्शन 4 में दिया गया है। तो जैसे भी आपको हल करना है, सॉल्यूशन करना है, कर लीजिए, लेकिन तरीका यही रखिए बनाने का, ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए डियर, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न है त्रिकोणमिति का। देखकर आपका दिमाग गर्म हो जाएगा कि सर ये त्रिकोणमिति का प्रश्न क्यों पूछता है बिहार पुलिस में। पूछता है लेकिन बहुत आसान पूछता है, 10th level का पूछता है त्रिकोणमिति। क्या आपको इतना नहीं आता है? बिल्कुल आता होगा। अब देखिए ये बनाना है तो 10th में जो आप पढ़े होंगे ना, तो एनसीईआरटी में पढ़े होंगे तो इतना ही दिया हुआ रहता है, इसी का मान निकालना होता है। लेकिन यहाँ पे इसका मान और प्लस में इसका उल्टा का मान फिर पूछा है, तो निकालते कैसे, जब रूट तो निकालते कैसे हैं, जब रूट अंडर में रहता है तो रूट अंडर में ये लिखा गया कितना है, root under 1 plus cos theta. तो आपको हम इधर शॉर्टकट में करके बताते हैं, 1 प्लस कॉस थीटा बटा में 1 माइनस कॉस थीटा। आपको करना क्या होता है कि इसका हरों का परिमेयकरण करना होता है, जैसे करते हैं वैसे ही करना है, यानी कि पलट करके मल्टीप्लाई, थोड़ा रूट अंडर को बढ़ा देंगे। 1 माइनस कॉस थीटा है तो ऊपर नीचा 1 प्लस कॉस थीटा से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब यहां से क्या होता है कि ये रूट अंडर 1 प्लस कॉस और 1 प्लस कॉस को मल्टीप्लाई करेंगे तो 1 प्लस कॉस थीटा का ये हो जाएगा होल स्क्वायर, और नीचे हो जाएगा a minus B और a plus B, यानी कि a square minus B square. अब यहां तक यदि आप कर लेंगे तो आगे की प्रोसेस देखिए, आगे की प्रोसेस में क्या कहेगा कि 1 प्लस कॉस स्क्वायर थीटा, इसको भी हम स्क्वायर के रूप में ला सकते हैं, 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, सबको पता है कि साइन स्क्वायर थीटा होता है, ऊपर में है 1 प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, इतना का मतलब होता है साइन स्क्वायर थीटा, ये हो गया साइन स्क्वायर थीटा। अब यहाँ पे ध्यान देने योग्य यह बात है कि स्क्वायर इस पर भी है और स्क्वायर इस पर भी है, ये दोनों स्क्वायर से टोटल का टोटल रूट कट जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा डियर 1 प्लस कॉस थीटा बटा में साइन थीटा, ठीक है। उसी प्रकार से जब इसको हल करेंगे तो हल करने के बाद जो ये निकाल के देगा, देखिए यहाँ पे 1 प्लस कॉस थीटा ऊपर था तो यहाँ पे ऊपर में 1 प्लस कॉस थीटा है, यहाँ पे ऊपर में 1 माइनस कॉस थीटा है, तो निकल के आएगा 1 माइनस कॉस थीटा, और बाटा में फिर उल्टा करके गुना करेंगे तो 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, जिसका मतलब होगा साइन थीटा स्क्वायर कटने के बाद। अब साइन थीटा और साइन थीटा का एलसीएम कितना होता है डियर, साइन थीटा। ऊपर में लिखिएगा 1 प्लस कॉस थीटा और प्लस में 1 माइनस कॉस थीटा। जब आप इतना करेंगे तो क्या होगा कि ये माइनस से ये प्लस वाला कट जाएगा, एक का एक बच गया 2 बटा में साइन थीटा। अब 2 बटा में साइन थीटा हो गया तो 2 और 1 बटा साइन थीटा ये है, इसको हम लिख सकते हैं 1 बटा साइन थीटा, ऐसे लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं। तो 2 और 1 बटा साइन थीटा बराबर होता है कॉसेक थीटा, तो 2 कॉसेक थीटा इसका सही जवाब हो जाएगा, जो कि ऑप्शन 1 में दिया गया है। कोई दिक्कत किसी, उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए डियर बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है कि किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल 32√3 वर्ग मीटर है, इसकी भुजा ज्ञात कीजिए। अब समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल है तो आपको बार बार बता रहे हैं कि जब क्वेश्चन आपको क्षेत्रफल से आए, वॉल्यूम से आए और वो चीज इसमें दिया गया हो तो हमेशा उसी का फॉर्मूला लगाते हैं। यहाँ पे समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दिया गया है तो हमको समबाहु त्रिभुज का फॉर्मूला लगाना है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है पता है? तो समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वह होता है √3/4 गुने भुजा का होल स्क्वायर, अगर ये मानते हैं तो ए स्क्वायर। और यह जो बराबर देगा वह किसके बराबर देगा, तो 32√3 के बराबर देगा। बटा में कुछ नहीं तो एक लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ से √3 से यह √3 कट जाएगा और ये 4 इधर चल जाएगा मल्टीप्लाई में, यानी कि ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा 32 गुने 4। अब स्क्वायर हटाएंगे तो रूट अंडर लगाएंगे, ये 32 के बदला में आप क्या लिख सकते हैं डियर, 8 गुने 4 गुने 4 इतना लिख सकते हैं। और ये 8 के बदला में आप क्या लिख सकते हैं डियर, तो 8 के बदला में लिख सकते हैं आप 2 गुने 2 गुने 2 8, 4 के बदला में फिर 2 गुने 2 और फिर ये 4 के बदला में 2 गुने 2। जब आप ऐसा करेंगे तो यहाँ से ध्यान दीजिए, डबल 2 के बदला एक बार, डबल 2 के बदला एक बार, डबल 2 के बदला एक बार, ये रूट अंदर में रह जाएगा। मल्टीप्लाई कर देंगे, 2 दूना 4 दूना 8 रूट कितना हो जाएगा 2। तो 8 रूट 2 इसका हो गया भुजा, जो कि ए का मान है और ए इसका भुजा माने थे, तो करेक्ट आंसर हो गया 2। कोई दिक्कत तो नहीं, कर लेंगे ना, जैसे आप कैलकुलेशन करना चाहते हो वैसे ही कीजिए, लेकिन आएगा आंसर इतना ही, लेकिन फार्मूला के बराबर में करना पड़ेगा इसका क्षेत्रफल। चलिए डियर, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है ए और बी 1200 रुपये में एक काम करने की जिम्मेदारी लेते हैं। ए अकेला इसे 12 दिन में कर सकता है और बी अकेला इसे 16 दिन में कर सकता है। सी की मदद से वे इसे 6 दिनों में पूरा कर सकते हैं। बी के हिस्सा कितना होगा ये बताना है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, पिछले प्रश्न में पढ़ा चुके हैं, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि पिछला प्रैक्टिस सेट में आपको हम बताए थे कि पैसा की बारी आएगा कोई काम करने में कि किसको कितना पैसा मिलेगा, तो यह उसका क्षमता पे निर्भर करता है। तो यहाँ पे क्षमता का अनुपात निकालना पड़ेगा। तो निकालते कैसे हैं, उसके लिए सबसे पहले टोटल वर्क पता करना पड़ता है। तो जो लिखा गया पहले उसको लिखिए। ए अगर अकेला करेगा तो कितना दिन में करेगा 12, बी अकेला करेगा तो 16, और सी के सहायता मतलब ए प्लस बी का साथ देगा सी, और ये कर देगा कितना दिन में, 6 दिन में। टोटल वर्क मान लीजिए 12 16 6 का एलसीएम 48। सबको पता है कि काम में अगर हम दिन से डिवाइड कर देंगे तो यह क्षमता आएगा, ये क्षमता आएगा और ये क्षमता आएगा। ये जो क्षमता आया यह क्षमता तीनों का है। यह क्षमता क्या है, तीनों का। और हमें पूछा है कि बी की हिस्सेदारी, तो बी को कितना हिस्सा मिलेगा, 3 हिस्सा। क्यों? क्योंकि बी की क्षमता 3 है। टोटल रुपया यहाँ पे है कितना, 12,000। तो टोटल रुपया 12,000 है। यह 12,000 किसके बदले मिला होगा, तीनों के क्षमता के बदले, काम करने की क्षमता के बदले। तो तीनों का क्षमता है 8, डिवाइड कर दिए। और हमें चाहिए बी का मान, बी का क्षमता है 3 से गुना, 8 के पहाड़ा में कट जाएगा यह कितना, 1500 बार में। मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आ जाएगा 4500, करेक्ट ऑप्शन ए। कोई दिक्कत तो नहीं, बन जाएगा। चलिए डियर, अब देखते हैं अगला प्रश्न और लास्ट प्रश्न। अगला और लास्ट प्रश्न ये रहा, अभी लास्ट नहीं सॉरी, अभी 99 एक प्रश्न और है आपके पास। ये 99 का जो प्रश्न है, यदि अल्फा और बीटा समीकरण x² plus bx plus c बराबर 0 के मूल है तो 1 बटा अल्फा स्क्वायर प्लस में 1 बटा बीटा स्क्वायर बराबर व्हाट.
और ये ऑप्शन दिया गया है। ये प्रश्न को यदि आप कायदे से बनाने की कोशिश करेंगे मेथड से तो यह बहुत लंबा जाएगा, कम से कम एक पेज लगेगा बनाने में। हड़बड़ा जाएंगे तो दो पेज भी लग सकता है, लेकिन मैं आपको वो तरीका नहीं बताऊंगा जिसमें एक दो पेज लगेगा। आपको मैं दुनिया का सबसे शॉर्ट तरीका बताऊंगा जो आपको कोई भी टीचर नहीं बताएगा। अगर आपको विश्वास नहीं होगा तो आप अभी देख लीजिए मेथड और किसी टीचर से पूछ के देखिएगा, हमेशा आपको एक पेज वाला मेथड बताएंगे, क्योंकि इसका जो ट्रिक है वो मैं खुद ही रिसर्च किया हूँ खुद से, तो मेरे पास ही रहेगा नहीं है, दूसरे के पास कैसे चला जाएगा। ये मक्खी आकर के बीच में हैरान कर देता है, इसको भी सीखने का मन है। तो बनाते कैसे देखिए, यहाँ पे जो समीकरण है a x square plus b x plus c, तो अपना मर्जी से कोई ऐसा समीकरण मान लीजिए जो x square plus b x plus c के रूप का हो। तो कोई भी समीकरण मानने से पहले हम उसका मूल पता कर लेंगे और मूल पता करने से पहले उसका हम गुणनखंड पता कर लेंगे। अगर आप किसी को ट्यूशन पढ़ाए होंगे तो उसको आप इस प्रकार के मल्टीप्लाई देने के लिए दिए होंगे एक बार करने के लिए अलजेब्रा में, x plus 2 और x plus 3, x plus 2 और x plus 3। और जब इसको आप मल्टीप्लाई आपस में कीजिएगा तो यह हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस 2 3 5 x plus में 2 3 6। क्या यह x square plus b x plus c के रूप का है? जब इसको तोड़िएगा तो इतना में आएगा और इतना में जब आ जाता है तो आप यहाँ से डायरेक्ट मूल निकाल लेते हैं। x का मान निकालते हैं ना, x का मान -2 बराबर करके 0 और x का मान -3, यही तो मूल हुआ ना। तो ये जो मूल्य निकलेगा जिसको आप x का मान बोलते हैं, तो पहला को आप अल्फा मान सकते हैं। तो यहाँ पे +2 है तो बराबर में 0 कीजिएगा तो -2 आएगा, यानी कि अल्फा बराबर हो गया -2, +3 है तो -3 आएगा, तो बीटा बराबर हो गया -3। ये अल्फा और बीटा का मान हो गया। ऐसा कोई भी समीकरण आप ले सकते हैं जो x square plus b x plus c को सेटिस्फाइड करे। अब करना क्या है आपको कि आपको निकालना है 1 बटा अल्फा स्क्वायर 1 बटा बीटा स्क्वायर। तो 1 बटा अल्फा स्क्वायर 1 बटा बीटा स्क्वायर, 1 बटा अल्फा स्क्वायर मतलब -2 का स्क्वायर, -2 का स्क्वायर यानी कि +4 और प्लस बीटा स्क्वायर मतलब 9, 9 4 का एलसीएम 36, ये हो जाएगा ऊपर में 13। अब किस ऑप्शन में रखेंगे अल्फा बीटा तो 13/36 आएगा। तो इसके लिए हमको चाहिए ए बी और सी का मान। तो आपको इतना बात पता नहीं है, एक्स स्क्वायर के जो गुणांक में होता है उसको हम ए बोलते हैं, एक्स के गुणांक में होता है उसको हम बी बोलते हैं और इसको हम सी बोलते हैं। अब ए बी सी का मान यहाँ पे रखिए और जिस ऑप्शन से यह 13/36 पैदा हो जाएगा वही ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। ऑप्शन 1 को यदि आप चेक करेंगे तो नीचे में सिर्फ सी है और सी का मान 6 है, तो यहाँ पे ये 6 नहीं 36 होना चाहिए जो कि गलत है। ऑप्शन 2 में ए गुने सी है, 1 गुने 6, यहाँ भी 6 आ जाएगा जो कि गलत हो जाएगा। ऑप्शन 3 में देखिएगा तो ए स्क्वायर मतलब 1 का स्क्वायर 1 हो जाएगा जो कि ये भी गलत होगा। ऑटोमेटिक ऑप्शन 4 सही, लेकिन बोलेगा कि सर 4 कैसे सही है तो हमको वेरीफाई करके बताइए, तो लीजिए ना वेरीफाई कर लीजिए। जब इसको वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पे लिखा गया है b square minus 2ac बटा में कितना सी स्क्वायर।
बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर बी का मान कितना है 5, तो 5 का स्क्वायर कितना होता है 25, माइनस 2 गुने 1 तो 2 और 2 गुने सी मतलब 2 6 का 12, और बटा में सी का स्क्वायर यानी कि 6 का स्क्वायर 36, 25 में से 12 घटाएगा 13/36, सेटिस्फाइड कर गया, मतलब ये करेक्ट आंसर है। आपको लगेगा कि सर ये लेंदी है, लेकिन एक दो प्रश्न जब आप खुद से बनाएंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये कैसे करेक्ट है, तो आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार से बिल्कुल एकदम शॉर्ट ट्रिक है। लेकिन इसके लिए आपको समझदारी होना चाहिए कि अल्फा बीटा खुद से लिखिए, उसका एक फैक्टर निकाल दीजिए, फैक्टर से सेटिस्फाइड करवा दीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न और सबसे लास्ट प्रश्न आपके सामने, 100 सेंचुरी लगाने वाले हैं आप। अब प्रश्न संख्या लास्ट में क्या कहा गया है, 31,250 रुपये पर 16% प्रति वर्ष की दर से 9 महीनों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें यदि ब्याज की गणना त्रैमासिक रूप से की जाती है। अच्छा, यानी कि आपको यहाँ पे प्रिंसिपल दिया गया है 31,250 और रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो 16% पर ईयर है, लेकिन यहाँ पे ब्याज की गणना त्रैमासिक यानी 3 महीना पे ही करना है और आपको बताना है चक्रवृद्धि ब्याज कितना दिन के लिए, तो समय हो गया आपका 9 महीना के लिए। तो 3 महीना पे ब्याज की गणना होगा, तो रेट जो दिया गया है 16% पर ईयर, इसका मतलब हुआ कि 12 महीना में आपको ब्याज मिलेगा 16% का। ब्याज की गणना हमको त्रैमासिक करना यानी कि 3 महीना में ही बताना है कि कितना परसेंट ब्याज देना पड़ेगा। तो 12 महीना का 16%, इसमें 4 से डिवाइड, इसमें भी 4 से, क्यों? क्योंकि ये डिवाइड करने के बाद 3 मंथ आ जाएगा और ये करेंगे तो 4%, यानी कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा त्रैमासिक के लिए वह 16% ना हो करके कितना मिलेगा 4%। और टाइम कितना है 3 मंथ्स, तो 3 महीना, सॉरी टाइम है 9 महीना, 9 महीना में कितना बार ब्याज मिलेगा, 3 आ 3 6 आ 3 9, 3 बार। तो निकालने का सबसे आसान तरीका बॉक्स मेथड बोलिए या लाइन मेथड। पहला 3 महीना के लिए एक लाइन, दूसरा 3 महीना के लिए 2 लाइन, तीसरा 3 महीना के लिए 3 लाइन। अब लिखने का तरीका क्या होगा, 31,250 ब्याज कितना मिलेगा पहला 3 महीना में 4%, तो 4% का मतलब 4/100, 4 के पहाड़ा में 25 बार में काटिएगा, 25 के पहाड़ा में इसको काटिए, 25 से कम 25 बच गया 6 2 25 दूना 50, 25 5 125, 1250, मतलब पहला 3 महीना में इसको ब्याज मिलेगा 1250, अगला 3 महीना में फिर 1250 मिलेगा और ये 1250 मिलेगा, यहाँ पे सेम लिखते हैं। उसके बाद इसका भी तो इसको 4% मिलना है, मतलब 4% का मतलब कितना, डायरेक्ट 1/25 मिलना है।
तो 1250 का 1/25 निकालेगा तो ये आ जाएगा 50, और इसका ये दुगना यहाँ पे 60, सॉरी यहाँ पे 60 नहीं बल्कि यहाँ पे इसका दुगना 100, और इसका फिर आप 1/25 निकालेगा यह हो जाएगा 2। उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा। जब आप इतना कर लेते हैं तो यही आपका ब्याज हो जाता है। सबको जोड़िएगा, इसको जोड़िएगा तो ये आ जाएगा 3750 प्लस ये 150 और प्लस ये 2, कितना आ जाएगा 3700 और 3100 3902, यानी कि जो चक्रवृद्धि ब्याज मिलेगा सिंपल तरीका से निकाल दीजिए 3902। लेकिन जब ये चीज़ को बुक में देखेंगे इतना बड़ा लंबा सॉल्यूशन मिलेगा जो कि आपके समझ से बाहर होगा। तो उम्मीद है डियर कि प्रश्न संख्या अंतिम यानी कि 100 आपको समझ में आ गया होगा, किसी भी प्रकार की दिक्कत ना होगा। व्यूज पे मत जाइए, मैं आपको बेहतर सिखाता हूँ, इस बात की मैं फुल गारंटी लेता हूँ। आप मेरे साथ जुड़िए, मैथमेटिक्स का नंबर आपको कहीं नहीं जाएगा एग्जाम में, आ जाएगा 10 का 10। तो चलिए मिलते हैं आपसे हम अगले सेट में। आपको जुड़ने के लिए अंतिम अंतिम तक बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया है, सीख रहे हैं तो आगे भी शेयर कीजिए, क्योंकि एग्जाम का समय नज़दीक है, अपने दोस्त के पास भी शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, और जो दिक्कत हो ना उसको कमेंट में बता दीजिए। Okay, thank you.